एक बार एक और इतने निम्बू काटकर चार हिसा किया और एक हिस्से से शिकंजी बनाकर पती को दिया क्योंकि कंजुस पती हमेशा दो निम्बू लेकर आता हो निम्बू की भाव अस्मान चूरी है कुछ दिनों में इतनी थेलियों में सुनार की दुकाल में बिक्येगी इसी रिए तुम दोनों निम्बू के आठ इससे करना और पूरे हफ़ते मुझे शिकंजी पिलाना लेकिन एक दिन गर में बहुत पढ़ रही थी पत्मी ने एक पूरा निम्बू से शिकंजी बना कर पी लिया जब पती को मालूम पड़ा उसने पूरा घर सर पर उठा लिया तुम मेरे किड्नी में हार्ट एटक देना जाती हो पूरा निम्बू खा गई हफशी कही कि इन में अभी भी रस है अच्छे से निचोड़कर मेरे लिए एक ग सोनिम्बू की शक्ति वाली विम लिकुड डाल दिया कामन में बताओ कैसा लगा पैतनी का बजला